एक भाई का सवाल आया है कि क्यों कुछ लोग कामयाब हो जाते हैं और क्यों कुछ लोग कामयाब नहीं हो पाते। एक एग्जाम्पल देता हूं, सुनना बहुत काम आएगा। एक बार एक साधु को प्यास लगी तो उन्होंने अपने एक शिष्य को पानी लेने भेजा कि जाओ नदी से पानी ले आओ। तो वो शिष्य पानी लेने गया तो वो क्या देखता है कि उस नदी के पास कुछ लोग बैठकर नहा रहे हैं। तो शिष्य ने सोचा कि अब ये पानी पीने के योग्य नहीं रहा, अब मैं इसे कैसे ले जा सकता हूँ। तो वो शिष्य बिना पानी लिए ही लौट जाता है और जाकर अपने गुरु को सारी बात बताता है। पर गुरु को तो बहुत तेज प्यास लगी थी, तो फिर उन्होंने अपने दूसरे शिष्य को पानी लेने भेजा। तो जब दूसरा शिष्य पानी लेने गया और वो पानी ले आया, इस पर सब हैरान कि तुमने ऐसा कैसे किया। तो गुरु ने पूछा, बताओ तुम कैसे पानी ले आए। तो शिष्य ने बताया कि गुरुजी, जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने कुछ देर वहां प्रतीक्षा करी। जब वो लोग स्नान करके चले गए, उसके बाद नदी के दूसरे बहाव से जब साफ पानी आया तो मैं वो पानी आपके लिए पीने के लिए ले आया। मेरे दोस्त, एग्जाम्पल बस हमें इतना समझाता है कि प्रॉब्लम सबके साथ होती हैं और लाइफ में ज़रूर होती हैं। बस कुछ लोग उनसे डर कर हार मान लेते हैं और कुछ लोग उनका सॉल्यूशन ढूंढ कर कामयाब हो जाते हैं।